Hi guys, good morning, good morning. स्वागत है आप लोगों का कंपनी ऑडिट के रिवीजन lectures में। और आज हम लोग कंपनी ऑडिट के बारे में खुल के बातचीत करेंगे। अमीषा, भव्य, चिराग, गिरीश, कोमल, मयंक, मिथिलेश, नेहा, निखिल, निकिता, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। आज मुझे कोई कह रहा था कि रक्षाबंधन है तो स्टूडेंट्स आएंगे नहीं। मैंने कहा कैसे नहीं आएंगे, हमारे बच्चे मोटिवेटेड हैं पढ़ने के लिए, सुनामी बच्चे हैं, सुनामी बच्चे। और वही हुआ, सुनामी बच्चे बिल्कुल पहुंच चुके हैं। चलिए आज आप लोगों के साथ सर कंपनी ऑडिट का रिवीजन करेंगे। और जो बच्चे बाई चांस अगर कोई इसे यूट्यूब पे देख पाए, देख, देखे, देखें, मैं शो नहीं हो रहा, मैं शो तो हो रहा हूँ भाई, क्या बात कर रहा हूँ, am I visible? Come on, जल्दी बताएं पहले चैट बॉक्स में, जल्दी से बताएं, क्या बात है, ग्रेट। तो जो भी बच्चे इसे यूट्यूब पे देखें भाई, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें सबके साथ और चैनल को सब्सक्राइब करें। जो बच्चे हमारे साथ जूम पे लाइव चैट में हैं वो बच्चे तो भाई पक्के वाले हमारे स्टूडेंट्स, हमारे साथ जुड़ने वाले बच्चे। चलिए आपके साथ मैं अपनी स्क्रीन शेयर कर रहा हूं, स्क्रीन विजिबल हो गई हो तो मुझे प्लीज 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 बता दीजिएगा जल्दी से। ग्रेट, चलिए जी, तो शुरुआत करते हैं कंपनी ऑडिट की। कंपनी ऑडिट को पढ़ाना शुरू करूं मैं, इससे पहले आपको कुछ बेसिक इसके बारे में बता दूं, क्योंकि मुझे पता है सारे बच्चे हमारे स्टूडेंट्स नहीं है, यानी सबने हमसे क्लासेस जो है नहीं ले रखी है, इसलिए मैं सोच रहा हूं कि एक बार सबको पहले एक बार ओवरव्यू दे देता हूं ताकि आपको आइडिया लग जाए कि क्या चल रहा है। ओके ग्रेट, तो सबसे पहले भाई कंपनी ऑडिट जो है, it's simply speaking it's like कि भाई कंपनी लॉ में ऑडिट को लेके क्या प्रोविजंस है। हम लोग जब कंपनी ऑडिट पढ़ते हैं तो बेसिकली हम लोग कंपनीज एक्ट 2013 पढ़ते हैं, उसके अंदर क्या प्रोविजंस हैं एक कंपनी के ऑडिट को लेके, हम लोग वो पढ़ने की कोशिश करते हैं, राइट। आपने जब भी पढ़ाई शुरू करनी है, आपने हमेशा पहले स्टैंडर्ड सारे कवर करने हैं, चैप्टर सारे कवर करने हैं। जब फर्स्ट टाइम पढ़ रहे होते हैं उसके बाद आप कंपनी ऑडिट पे आइएगा। सेकंड टाइम जब आप पढ़ रहे हैं तो आप कंपनी ऑडिट जो है उठा सकते हैं डायरेक्टली, क्योंकि अब आपको पूरे ऑडिट की नॉलेज होती है। ओके, आइए साहब, आपके चैट बॉक्स में किसी भी सवाल पे मैं बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहा हूं, तो आप सिर्फ और सिर्फ शांति से बैठ के मेरी बातों को सुने और मेरी बातों का ही जवाब दें, ठीक है। कंपनीज एक्ट 2013 में चैप्टर नंबर 10 में जो है आपको ऑडिट एंड ऑडिटर से रिलेटेड प्रोविजन दिए गए हैं। कुल मिला के हमारे पास जो है 10 सेक्शन है, सेक्शन 139 से सेक्शन 148। अति दुखी आत्मा डाउट नंबर 1, सर क्या हमें ये सेक्शन नंबर याद करने चाहिए? मेरे हिसाब से 10 सेक्शन है, अगर आप याद कर लेंगे तो बहुत अच्छी बात है। इवन कहीं कहीं पे तो मैं आपको बोलूंगा कि आप क्लॉज भी याद करें, सब क्लॉज भी याद करें अगर कर पाए तो, नहीं कर पाए तो कोई दिक्कत नहीं, याद कर लें तो बहुत अच्छी बात है। ओके then guys, इस इन सेक्शंस के साथ आप सबको पता होना चाहिए कि कंपनीज एक्ट एक डेलीगेटेड लेजिस्लेशन है, एक डेलीगेटेड लॉ है। डेलीगेटेड लॉ का मतलब एक ऐसा लॉ है जहाँ पे आप लोग पाएँगे कि साहब बात बात पे लिख देते हैं as may be prescribed, as may be prescribed, as may be prescribed, right. तो वो जो एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड है वो बेसिकली क्या है? वो एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड रूल्स के पास आपको ले जाता है। अगर आपने कंपनी लॉ थोड़ा ढंग से पढ़ा है तो मैं आपको बता देता हूँ कि कंपनी लॉ में हर चैप्टर के साथ एक सेट ऑफ रूल्स है। ऐसी आपका जो ये चैप्टर है, chapter number 10 audit and auditors, ये चैप्टर याद रखिएगा, मैं कंपनीज एक्ट के चैप्टर की बात कर रहा हूँ। उसके साथ साथ आपके रूल्स भी हैं, company audit and auditors rules 2014। तो मैं रूल्स भी पढ़ने होते हैं, मैं आपको रूल्स भी दिखाऊँगा कैसे पढ़ने हैं। इसके बाद हमारे पास सर एक कंपनी ऑडिट का, यानी कि हमारा चैप्टर नंबर 10 का एक सेक्शन आता है 148, जो कि डील करता है कॉस्ट रिकॉर्ड्स और कॉस्ट ऑडिट से, कॉस्ट रिकॉर्ड और कॉस्ट ऑडिट से। उसके लिए अलग से जो है वो रूल बना के यहाँ पे डाला गया है, अलग से रूल का एक सेट बना के डाला गया है। ओके, तो हम लोग उस पर भी थोड़ी बहुत जो है वो चर्चा कर लेंगे। आइए, मैंने क्या किया है, ये मेरी लेटेस्ट बुक है, ये अभी सबके पास अवेलेबल नहीं होगी। मैंने अपनी बुक में ही सबसे पहले आगे सेक्शंस की पूरी की पूरी एक समरी, उसके बाद रूल्स की पूरी की पूरी एक समरी, फॉर्म्स जो यूज होते हैं उसकी समरी, और जो आपके कॉस्ट रिकॉर्ड रूल्स हैं उनकी समरी। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये पूरे पेज का और इन इस पेज का, राइट। बाद में आपको मौका मिल जाएगा, ले लीजिएगा। लेकिन सर ये समरी बना के मुझे बड़ा कॉन्फिडेंस आया है। एनीवेज, अब चलते हैं सेक्शन 139 पे। सेक्शन नंबर 139 जो कि अपॉइंटमेंट ऑफ ऑडिटर से डील करता है गाइस, इसके अंदर 11 सब सेक्शन है, 11 सब सेक्शन, राइट। आप चाहेंगे तो ये समरी में शेयर भी कर दूँगा आपके साथ, डोंट वरी एट ऑल। लेकिन सुनिएगा कि आपके पास 11 सब सेक्शन है साहब, और 11 के 11 सबसेक्शन आप मेरे ऊपर विश्वास रखिए कि मैं आपको सबसेक्शन के साथ रटवा दूँगा अगर आप मुझे थोड़ा सा समय देंगे, समझेंगे भी और रटेंगे भी। तो बस मैं पहला सवाल यही पूछना चाहता हूँ, क्या आप मेरा साथ देंगे या नहीं देंगे इसे याद करने के लिए? बता दीजिए चैट बॉक्स में जल्दी से। बहुत ही बढ़िया, शाबाश। चलो भाई, तो आप अगर ध्यान से देखेंगे मैंने इसमें बहुत मेहनत कर रखी है, बहुत ज्यादा मेहनत। सबसे पहले हम पहला सेक्शन पढ़ेंगे, सबसेक्शन 1। अब देखिए सबसेक्शन 1 किससे बात करता है? सबसेक्शन 1 बोलता है appointment of subsequent auditor of a company other than a company mentioned under 139(5। Appointment of subsequent auditor of a company other than a company mentioned there in 139(5। 139(5 में गवर्नमेंट कंपनी मेंशन्ड है, उसके सबसीक्वेंट ऑडिटर कैसे होंगे सर, वो हम 139(5 में देखेंगे। अभी उस कंपनी को छोड़ के बाकी सारी कंपनी के सबसीक्वेंट ऑडिटर कैसे अपॉइंट होते हैं वो हम 139(1 में देख रहे हैं, और मैंने 139(1 के लिए बहुत प्यारे प्यारे चार्ट बना रखे हैं। सो फर्स्ट एजीएम जब कंपनी की होगी तो साहब अपॉइंटमेंट किया जाएगा इंडिविजुअल का या फर्म का एज एन ऑडिटर।
एवरी कंपनी, याद रखिएगा एवरी कंपनी वेरी इंपॉर्टेंट, इससे सर हमारा घर चलता है। घर चलता है मतलब ये एक स्टैट्यूटरी पावर है सर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के पास, जिसको कोई अभी तक छीन नहीं पाया है, और ये हर कंपनी पे एप्लीकेबल है, चाहे प्राइवेट हो, चाहे पब्लिक हो, चाहे लिस्टेड हो, चाहे अनलिस्टेड हो, चाहे ओपीसी हो, चाहे स्मॉल कंपनी हो, कोई भी कंपनी हो। एवरी कंपनी, हर कंपनी को फर्स्ट एजीएम पे अपॉइंट करना है एक इंडिविजुअल को या फर्म को एज अ ऑडिटर, जिसका टेन्योर रहेगा from the conclusion of that AGM till the conclusion of sixth AGM. So this is the AGM, तो 1 2, this is the AGM, तो सर 1 2 3 4 5 6 एजीएम तक वो जो है वो चलेंगे। ये फर्स्ट एजीएम थी, तो यहाँ पे सर आपकी सेकंड एजीएम आ गई, third, fourth, fifth, sixth AGM तक सर जो है वो लोग चलने वाले हैं। ओके, इस बात को आपने ध्यान रखना है कि सिक्स्थ एजीएम तक उनका जो है टेन्योर चलेगा, फर्स्ट एजीएम से सिक्स्थ एजीएम तक, इसका मतलब कुल मिला के 5 साल होने वाले हैं उनके पास। ओके, कितने साल होने वाले हैं? 5 साल होने वाले हैं। ओके, अच्छा जी, इसके बाद प्लीज स्क्रीनशॉट वगैरह में टाइम वेस्ट मत कीजिए, मैं शेयर कर दूँगा आपके साथ। अच्छा जी, सो टेन्योर क्या होगा? From the conclusion of first AGM till the conclusion of sixth AGM, यानी कि टोटल 5 साल का टेन्योर होने वाला है। अब मैनर और प्रोसीजर सिलेक्शन का होगा एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड। प्रिस्क्राइब्ड का मतलब बेटा रूल्स। ओके, एक इंपॉर्टेंट बात, कंपनीज एक्ट सेक्शन 139 सबसेक्शन 1 में एक प्रोविजो होता था, फर्स्ट प्रोविजो जो रेटिफिकेशन से डील करता था, उसे हटा दिया गया है। तो बाई चांस अगर आप कोई पुराना क्वेश्चन देखेंगे तो उसमें जो रेटिफिकेशन का प्रोविजन है वो आपके लिए एप्लीकेबल नहीं है। दूसरी बात, अब जो इसका सेकंड प्रोविजो है वो बोलता है कि साहब ऑडिटर को अपॉइंट करने से पहले आपको रिटर्न कॉन्सेंट चाहिए ऑडिटर की, और साथ-साथ एक सर्टिफिकेट लेना है कि जो अपॉइंटमेंट हो रही है वो है in accordance with condition prescribed. Second proviso to section 139 subsection 1 says कि जब भी आप ऑडिटर को अपॉइंट करें तो आप रिटर्न कॉन्सेंट ले लीजिए, राइट। और रिटर्न कॉन्सेंट लेने के बाद आप लोग क्या करेंगे, आप लोग एक सर्टिफिकेट लेंगे कि जो अपॉइंटमेंट हो रही है वो हो रही है as per the conditions as may be prescribed. अच्छा जी, थर्ड प्रोविजो बोलता है कि सर सर्टिफिकेट में आपने एक चीज और इंडिकेट करनी है कि ऑडिटर सेटिस्फाई करता है the criteria of qualification and disqualification of auditor, that is section 141 का क्राइटेरिया। अभी इस सेक्शन को सर रैप अप करते हैं। सो हर कंपनी को, हर कंपनी को अपनी फर्स्ट एजीएम में किसी इंडिविजुअल या फर्म को एज अ ऑडिटर अपॉइंट करना है जिसका टेन्योर रहेगा from the conclusion of first AGM till the conclusion of sixth AGM. बोले तो कितने साल के लिए? 5 साल के लिए। हाँ जी, कितने साल के लिए? 5 साल के लिए। 1 2 3 4 5 6, तो 1 2 3 4 5, राइट। ये 5 साल के लिए जो है उसका टेन्योर रहने वाला है फर्स्ट कंक्लूजन से सिक्स की कंक्लूजन तक। अच्छा, सेकंड प्रोविजो बोलता है कि सर अपॉइंटमेंट से पहले रिटर्न कॉन्सेंट आएगी और साथ-साथ में आप लोगों को एक सर्टिफिकेट लेना है कि जो अपॉइंटमेंट है वो है as per the conditions as may be prescribed. फिर थर्ड प्रोविजो बोलता है कि सर सर्टिफिकेट में एक बात और लिखी होगी कि ऑडिटर 141 का क्राइटेरिया जो है वो सेटिस्फाई करता है। I hope इतनी बात आपको समझ आ चुकी है। कम ऑन, यस और नो, जल्दी बोलिए।
जल्दी बोलिए। बहुत ही बढ़िया। अब देखिएगा सर चार्ट्स का कमाल। तो मैंने आपको बोला था कंडीशंस, कंडीशंस आपको मैंने भी क्या बोला था, एक तो सर हम रिटन कॉन्सेंट लेंगे, फिर हम सर सर्टिफिकेट लेंगे, सर्टिफिकेट होगा कि कंडीशन सेटिस्फाइड है एज मी प्रिस्क्राइब्ड। अब वो कंडीशंस में मैं आपको डिस्कस कर रहा हूं। कंडीशन लिखी है सर रूल 4 में, और बेटा कभी भी रूल 4 में दिक्कत हो तो ये देखिए इस चार्ट में आप जाके देखेंगे इस लिस्ट में, तो रूल 4 conditions for appointment and notice to registrar. आइए साहब चलते हैं जल्दी से, condition for appointment and notice to registrar. लो जी लो, चलते हैं जरा यहाँ पे। कंडीशन रूल नंबर 4 क्या बोलता है? एलिजिबल इंडिविजुअल फर्म एलिजिबल है, डिस्क्वालीफाइड नहीं है। एलिजिबल है, डिस्क्वालीफाइड नहीं है, ऐसे ही बोलेंगे। एलिजिबल है, डिस्क्वालीफाइड नहीं है। कहां पे एलिजिबल है, कहां पे डिस्क्वालीफाइड नहीं है? इस एक्ट में, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स एक्ट में, या जो इससे रिलेटेड रूल्स एंड रेगुलेशन है उसमें। So the auditor is eligible and it is not disqualified और ही is not disqualified इस एक्ट में, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स एक्ट में और उससे रिलेटेड कोई रूल्स एंड रेगुलेशन है उसमें। जो प्रपोज्ड अपॉइंटमेंट है वो एज पर दी टर्म्स है प्रोवाइडेड इन द एक्ट। जो प्रपोज्ड अपॉइंटमेंट है वो विद इन द लिमिट्स है। लिमिट्स 141 सबसेक्शन 3 क्लॉज जी में लिखी होती हैं। 20 ऑडिट्स कर सकता है एक चार्ट, एक क्वालिफाइड ऑडिटर। एक बंदा जो क्वालिफाइड है to become the auditor, he can maximum take 20 audits as per section 141 subsection 3 clause G. Yes, certain exceptions are there, हम उन एक्सेप्शंस को 141 में रिवाइज कर लेंगे, लेकिन अभी के लिए सर 20 ऑडिट्स कर सकता है एक qualified auditor maximum in every capacity, as a partner और एज अ प्रोप्राइटर। वो कहीं पे भी अगर ऑडिट करेगा तो टोटल अमाउंट, टोटल लिमिट जो है वो 20 है। ये बात आप लोग याद रखेंगे। 1 2, अच्छा जी, उसके बाद आपने देखना है कि सर जी जो लिस्ट ऑफ प्रोसीडिंग दी गई है, लिस्ट ऑफ प्रोसीडिंग जो सर्टिफिकेट में दी गई है वो ट्रू एंड करेक्ट है। लिस्ट ऑफ प्रोसीडिंग देखिए, हो सकता है ऑडिटर के अगेंस्ट, ऑडिटर के अगेंस्ट कोई प्रोसीडिंग चल रही हो, ऑडिट के अगेंस्ट, ऑडिटर के अगेंस्ट या ऑडिट फर्म के अगेंस्ट या फिर किसी पार्टनर के अगेंस्ट कोई प्रोसीडिंग चल रही हो, तो वो प्रोसीडिंग की लिस्ट जो है उस फर्म को प्रोवाइड करनी होती है, और वो प्रोसीडिंग जो प्रोवाइड, वो जो लिस्ट जो प्रोवाइड करी है वो सर हम लोग चेक करते हैं, बल्कि डिक्लेरेशन लेते हैं कि वो ट्रू एंड करेक्ट है। लीजिए साहब, ये है वो चार कंडीशंस। आई होप आपको ये बात समझ आ गई है। कम ऑन, जल्दी बताइए, बोलिए। चार कंडीशन, ये आपसे एज इट इज क्वेश्चन पूछ सकते हैं। What are the conditions that must be prescribed in the certificate to be obtained from auditor before the appointment of the auditor? तो आप बोलेंगे एलिजिबल हूं, डिस्क्वालीफाइड नहीं हूं। एलिजिबल है, डिस्क्वालीफाइड नहीं है, as per the Companies Act, as per the CA Act and the rules and regulation made thereunder. Proposed appointment होगी कैसे? As per the terms provided in the act. Proposed appointment within the limit होगी एज पर द एक्ट। और जो भी लिस्ट ऑफ प्रोसीडिंग दी गई है सर्टिफिकेट के अंदर वो ट्रू एंड करेक्ट है अगेंस्ट द ऑडिटर और द पार्टनर और द ऑडिट फर्म, राइट। एक चीज इसके अंदर और भी है कि सर अपॉइंटमेंट के लिए एक चीज आपको और भेजनी होती है, और वो ये कि कंपनी ने इन्फॉर्म करना होता है ऑडिटर को।
कंपनी ने इन्फॉर्म करना होता है ऑडिटर को और एक नोटिस देना होता है रजिस्ट्रार को। याद रखिएगा एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से within 15 days of the meeting in which the auditor is appointed. ये हमारा सेक्शन 139 सबसेक्शन 1 का मेन पार्ट जो है कंप्लीट होता है। मैं आपके लिए एक बार और इसको रिवाइज करा देता हूं, जरा सुनिएगा। हर कंपनी को अपनी फर्स्ट एजीएम पे किसी इंडिविजुअल को या फर्म को ऑडिटर अपॉइंट करना है। वन, टू, टेन्योर होगा from the conclusion of first AGM till the conclusion of sixth AGM. Okay, three, manner होगा एज may be prescribed. Second proviso, second proviso बोलता है हमने पहले रिटन कॉन्सेंट लेनी है और साथ साथ में सर्टिफिकेट ऑब्टेन करना है। ओके, अच्छा जी, सर्टिफिकेट में क्या लिखा होगा कि जो अपॉइंटमेंट है वो है in accordance with the condition as may be prescribed. Third proviso बोलता है कि साथ साथ में सर्टिफिकेट में यह भी लिखा होगा कि ऑडिटर सेटिस्फाई करता है criteria of the qualification and disqualification, that is section 141। एक प्रोविजो और भी है कि कंपनी ने ऑडिटर को उसकी अपॉइंटमेंट का इन्फॉर्म करना है और रजिस्ट्रार को भी नोटिस देना है विद इन 15 डेज। कम ऑन, मेरे साथ बोलिए एक बार, within 15 days of the meeting in which auditor is appointed. अच्छा जी, देन कंडीशन सर्टिफिकेट में क्या होगी एक बार और रिवाइज करते हैं। एलिजिबल हूं, डिस्क्वालीफाइड नहीं हूं, as per the act, as per the C act and the rules and regulation made there under. Proposed appointment जो हो रही है वो as per the terms of the act है। Proposed appointment within the limits है। लिस्ट ऑफ प्रोसीडिंग जो डिस्क्लोज की गई है सर्टिफिकेट में वो ट्रू एंड करेक्ट है। कम ऑन बोलिए, लिस्ट ऑफ प्रोविजन जो दी गई है, लिस्ट ऑफ प्रोसीडिंग दी गई है वो ट्रू एंड करेक्ट है हमारे सर्टिफिकेट में। चलिए साहब, अब बात करते हैं सर, और भी मजा आने वाला है, रूल 3 के चार्ट्स। अब देखिए हमने बोला था यहाँ पे, आप लोगों ने बोला था इसमें कि भाई manner and procedure of selection of auditor as may be prescribed. तो मैनर और प्रोसीजर मैं आपको बताने जा रहा हूं एज मे प्रिस्क्राइब्ड कहां पे लिखा है, जरा ये देखिए। तो आपको सबसे पहले देखना है क्या कंपनी के पास ऑडिट कमेटी बनाना मैंडेटरी है। सो कंपनी ऑडिट कमेटी का सेक्शन सर 177 है, उसकी भी वीडियोस आपको अलग से मिल जाएंगी। तो अगर ऑडिट कमेटी बनाना जरूरी है तो देखिए ये रूल 3 ऐसा है कि भाई लड़की वाले लड़का देखने जा रहे हैं, लड़की वाले लड़का देखने जा रहे हैं, तो सबसे पहले लड़के की भाई क्या चेक होती है, क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस। अगर ऑडिट कमेटी है तो ये काम ऑडिट कमेटी करेगी, अगर ऑडिट कमेटी नहीं है तो सर बोर्ड करेगा। आओ जी आओ, लड़का देखने जा रहे हैं, सबसे पहले उसका क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस चेक करेंगे। ओके, क्यों चेक कर रहे हैं ये बात ध्यान रखिएगा कि भाई आप ये सोचो, अब इसको ऑडिटर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, रिलायंस का ऑडिटर आपने रखना है, रिलायंस का ऑडिटर भाई ऐसा होना चाहिए ना जो रिलायंस का ऑडिट संभाल पाए। हमें सिर्फ एक चीज चेक करनी है कि सर उसकी जो क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस है वो मैच करती है कि नहीं with the size of the company, वो मैच करती है with the size and the requirements of the company, right. तो भाई जब लड़का देखने जा रहे हैं तो हम देखेंगे ना कि भाई अगर लड़की वर्किंग है तो भाई लड़की को आगे काम करने दिया जाएगा या नहीं करने दिया जाएगा, या फिर लड़की, मैं बोलता हूं कि सर लड़की चाहती है कि मैं यूएस जाके आगे जॉब करूं, उसकी जॉब यूएस में लग चुकी है, तो लड़का भी सर उसको एडजस्ट कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। It's just like that on a lighter note, but simply speaking आपने देखना है qualification and experience and it should match with the company's requirement and the size of the company. अगर सर ऑडिट कमेटी है तो ये सारा काम ऑडिट कमेटी करेगी, ऑडिट कमेटी नहीं है तो ये सारा काम बोर्ड करेगा। रूल 3। अब लीजिए आगे की कहानी। सारे चार्ट्स मैंने आपके लिए बहुत मेहनत करके बनाए हैं, आई होप आप लोग इसे एंजॉय कर रहे हैं। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप इसे एंजॉय कर रहे हैं नहीं।
अब बात करते हैं साहब रूल थ्री की। रूल थ्री आगे बढ़ता है, कहता है जी अच्छा ठीक है, क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस देख लिया, अब देखेंगे लड़के के अगेंस्ट कोई ऑर्डर या पेंडिंग प्रोसीडिंग तो नहीं है। कोई ऑर्डर या पेंडिंग प्रोसीडिंग, ऑर्डर और पेंडिंग प्रोसीडिंग किस चीज का? सर जी ऑडिट कमेटी देखेगी कि भाई आ, इसका भी ध्यान रखेगी कोई पेंडिंग प्रोसीडिंग या कोई ऑर्डर तो नहीं है of in relation to the professional matters, in relation to the professional matters, professional matters को लेके ऑडिटर के अगेंस्ट कोई ऑर्डर तो पास नहीं हो चुका या कोई पेंडिंग प्रोसीडिंग तो नहीं है। कहां पे हो सकती है पेंडिंग प्रोसीडिंग्स? सर हो सकता है Institute of Chartered Accountants of India में या एनी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी और एनी कोर्ट, जैसे मेरे अगेंस्ट चल रही है भाई, तो अगर मेरा अपॉइंटमेंट होगा एज ऑडिटर तो मुझे ऑडिट कमेटी चेक करेगी, मेरी उस प्रोसीडिंग को कंसिडर किया जाएगा कि मेरे अगेंस्ट प्रोसीडिंग क्यों चल रही है। ओके लीजिए साहब। अच्छा जी, हमने क्या क्या चीज चेक कर ली? क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस। फिर हमने क्या चेक कर लिया? कोई ऑर्डर तो नहीं है, कोई पेंडिंग प्रोसीडिंग तो नहीं है, कहां पे है? अगर हो तो उसमें घबराने वाली बात नहीं है, ऐसा नहीं है कि ऑडिटर बन नहीं सकता, ऑडिट कमेटी कंसिडर करेगी कि भाई इसमें क्या लग रहा है। ओके, देन उसके बाद कॉल फॉर इंफॉर्मेशन। अगर अभी भी ऑडिट कमेटी और बोर्ड सेटिस्फाइड नहीं है तो they may call for such information as it may deem fit, as audit committee और board may deem fit. Is that clear? तो कॉल फॉर इंफॉर्मेशन। अब सर ये सारी चीजें हो गई, देखिए क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस देख लिया हमने, ऑर्डर और पेंडिंग प्रोसीडिंग देख ली, हमने उसको रिगार्ड दे दिया कि भाई जो ऑर्डर या पेंडिंग प्रोसीडिंग है against the proposed auditor, ICAI में या किसी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, किसी कोर्ट के अगेंस्ट, किसी कोर्ट के अंदर है ये सारी चीजें पेंडिंग। फिर हमने सर हमें लगता था कि नहीं, हमें और इन्फॉर्मेशन चाहिए, हमने वो भी मंगा ली। And now name recommendation, what is this name recommendation? Very simple. और अब सर अगर ऑडिट कमेटी है तो ध्यान से सुनिएगा प्रोसीजर, एक बार में आप लोगों को समझ आ जाएगा, अगर ध्यान से सुनेंगे तो, अगर नहीं सुनेंगे तो सर दिक्कत होगी। तो सबसे पहले ऑडिट कमेटी जो है वो बोर्ड को बोलेगी, बोर्ड ये लड़का है, इसको हम ऑडिटर रखना चाहते हैं। अब बोर्ड को या तो पसंद आ जाएगा या तो नहीं आएगा। अगर पसंद आ गया तो बोर्ड वही नाम आगे मेंबर्स को दे देगा, मेंबर्स आगे सर उसको अपॉइंट कर देंगे, वन थर्टी नाइन वन अपॉइंटमेंट हो जाएगी टेन्योर फर्स्ट एजीएम से सिक्स्थ एजीएम तक। अगर बोर्ड को पसंद नहीं आया तो बोर्ड सर वो नाम रेफर बैक कर देगा। अब ऑडिट कमेटी के पास वो नाम वापस आया, ऑडिट कमेटी कह रही है यार हमारे हिसाब से तो लड़का बिल्कुल ठीक है, बोर्ड ने जो रीजंस दिए थे ऑडिट कमेटी ने उस रीजंस का रिप्लाई करके वापस उसी लड़के का नाम दे दिया। मान लेते हैं पीके का नाम ऑडिट कमेटी ने दिया था और सर ऑडिट कमेटी ने बोर्ड को दिया, बोर्ड को पसंद नहीं आया, बोर्ड ने वापस भेजा, ऑडिट कमेटी ने बोर्ड के रीजंस को सेटिस्फाई किया और फिर दे दिया बोर्ड को पीके का ही नाम। अब बोर्ड अगर सर पीके के नाम से एग्री करता है तो बहुत बढ़िया, वो आगे मेंबर्स को दे देगा, और नहीं एग्री करता है तो इस बार बोर्ड अपना ही कोई नाम ढूंढेगा और सर बोर्ड उस नाम को आगे कर देगा और पीके के नाम को छोड़ देगा और रीजंस लिख देगा कि मैंने आपको पहले भी कारण बताए थे, आपके जवाब से मैं सेटिस्फाई नहीं हूं और अब मैं पीके को ऑडिटर के लिए आगे रिकमेंड नहीं कर रहा हूं, मैं एक नाम मेरे मन में है, मैं वो नाम जो है आगे रिकमेंड कर रहा हूं। As simple as that. Is that clear?
बोलिए। सो वेरी सिंपल साहब, यहाँ पे सर बहुत ही क्लैरिटी के साथ जो है चीजें बताई गई हैं, बच्चे इसको पढ़ के थोड़ा सा कंफ्यूज रहते हैं। अच्छा, अगर ऑडिट कमेटी नहीं है तो टेंशन ही नहीं है सर, सीधा सीधा बोर्ड जो है नाम को आगे रिकमेंड कर देगा। सर ये ऑडिट कमेटी, ऑडिट कमेटी इतना क्यों आता है सर? तो मेरी बात सुनिए, इसका कारण है सर सेक्शन 139 सबसेक्शन 11, सेक्शन 139 सबसेक्शन 11, ये सारा प्रोसेस जो मैंने आपको समझाया बेटा वो यहाँ पे लिखा हुआ है, बिल्कुल चिंता ना करें। 139 सबसेक्शन 11 क्या बोलता है? बहुत सिंपल सा प्यारा सा सेक्शन है, कहता है जी बात सुनो, अगर कंपनी को ऑडिट कमेटी बनाना मैंडेटरी है, अगर कंपनी के लिए ऑडिट कमेटी बनाना मैंडेटरी है, तो जब जब ऑडिटर की अपॉइंटमेंट होगी तब तब सर आपको ऑडिट कमेटी के रिकमेंडेशंस टेक, अ, अकाउंट फॉर करने पड़ेंगे। ध्यान सुनिए, सिंपल भाषा में 139.11, अगर ऑडिट कमेटी बनाना मैंडेटरी है तो जब जब ऑडिटर की अपॉइंटमेंट होगी तब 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 साहब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ऑडिट कमेटी की रिकमेंडेशन जो है वो लेनी पड़ेगी। वन पॉइंट। आइए साहब, अब आपका मैं बोल सकता हूँ सेक्शन 139.1 जो है कंप्लीट है। सेक्शन 139.1 के साथ हमने रूल 4 पढ़ा है, रूल 3 पढ़ा है और 139.11 पढ़ा है। यहाँ जाके सर हमारा 139.1 जो है वो कंप्लीट होता है। 19 मिनट हो चुके हैं सर हमें पढ़ाते पढ़ाते आपको। अब सर सीधा चलते हैं जंप करके 139.5 पे। 139.5 क्या बोलता है? 139.5 बोलता है सर गवर्नमेंट कंपनी या कोई ऐसी company which is owned, controlled directly indirectly by CG, CG plus SG, CG plus SGs और एसजीज का combination, CG SG, CG plus SG, CG plus SGs और एसजीज का कॉम्बिनेशन। ऐसी कोई भी कंपनी सर जो गवर्नमेंट कंपनी है या जिसे ओन और कंट्रोल डायरेक्टली और इनडायरेक्टली किया जाता है बाय सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट और by any combination there of, उसका जो सर सबसिक्वेंट ऑडिटर होगा वो कौन अपॉइंट करेंगे? Comptroller and auditor general of India जो है वो अपॉइंट करेंगे, एक फाइनेंशियल ईयर के लिए अपॉइंट करेंगे। Come on, comptroller and auditor general of India appoint करेंगे, एक फाइनेंशियल ईयर के लिए अपॉइंट करेंगे, within 180 days from the commencement of the financial year appoint करेंगे। दैट्स इट। ये तीन बातें इसका ध्यान रखनी है। गवर्नमेंट कंपनी की डेफिनेशन नीचे बता रखी है, जिसमें not less than 51% capital is held by CG, come on, CG, SG और SGs, CG and partly by SG and CG by partly and, uh, CG and partly by what? SGs. And यहाँ पे याद रखिएगा, a subsidiary of a government company is also a government company. लेकिन बच्चों मैं आपको बात बता दूं, ये डेफिनेशन तो यहाँ के लिए रेलेवेंट हो जाती है, ये जो बताई गई है ना, ये, ये जो पार्ट बताया गया है, ये है सर आपके लिए specified companies, specified companies for the purpose of 139 subsection 5। याद रखिएगा गवर्नमेंट कंपनी की डेफिनेशन तो यहाँ पे हो जाती है, लेकिन एक तरह की कंपनीज और बताई हैं जिसे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ओन किया जाता है या कंट्रोल किया जाता है बाय गवर्नमेंट कंपनीज, राइट, और बाय गवर्नमेंट कंपनीज और बाय दी गवर्नमेंट्स। ओके, ये थोड़ा सा एक टेक्निकल पॉइंट है, मुझे लगता नहीं कि इतना ज्यादा आपको परेशान करेंगे, but subsequent auditor of the companies mention under 139(5), तो मैं बोलूँगा sir for these kind of company CAG will appoint the auditor within 180 days from the commencement of the financial year and the tenure will be 1 year. ये बात मैंने समराइज वर्जन में यहाँ पे भी लिखी हुई है, आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए Subsequent auditor of government company CAG appoint करेंगे, फाइनेंशियल ईयर के लिए अपॉइंट करेंगे, 180 डेज में करेंगे, ऑफिस जो है वो होल्ड करेंगे till the conclusion of the AGM, right. और सबसीक्वेंट ऑडिटर बाकी के केस में मैंने बता दिया था, मेंबर करेंगे एजीएम पे, टेन्योर फर्स्ट एजीएम से till the conclusion of the sixth AGM. इसके लिए सर आपको 139(1 पढ़ना है, रूल 3 पढ़ना है, रूल 4 पढ़ना है, 139 सबसेक्शन 11 भी पढ़ना है। आइए साहब, देन फर्स्ट ऑडिटर्स की बात करते हैं। First auditor 139(6, first auditor other than government company. Other than government company में पहला पहला ऑडिटर कौन अपॉइंट करेंगे? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। कितने दिन में? 30 days from the date of registration. अगर बोर्ड फेल हो जाता है तो मेंबर्स को इन्फॉर्म किया जाएगा, बोर्ड फिर मेंबर्स करेंगे within 90 days at an EGM. हाँ जी, within 90 days at an EGM. Is that clear? तो सबसे पहले other than government company, other than 139(5 company का first auditor BOD within 30 days from the date of registration. If BOD fails, then it will inform the members and members will appoint the auditor within 90 days at an EGM. लीजिए साहब, 139(7 की बात करते हैं। 139(7 first auditor government company. Government company में पहला हक हमेशा किसके पास होगा? सीएजी के पास, राइट। तो first auditor sir CAG appoint करेंगे कितने डेज में? 60 days from the date of registration. CAG नहीं कर पाते तो BOD within next 30 days. पहले 60 दिन में हमारे कौन? सीएजी। सीएजी नहीं कर पाए तो बीओडी। बीओडी कितने दिन में? नेक्स्ट 30 डेज में। अगर बीओडी फेल हो जाते हैं तो साहब मेंबर्स, मेंबर्स अपॉइंट करेंगे within 60 days at an EGM. तो CAG, BOD, members. CAG 30, BOD 30 और मेंबर्स 60। ओ सॉरी, सीएजी 60 था, CAG 60, BOD 30 and members also what? 60। Okay, इसका सर मैंने यहाँ पे एक चार्ट भी बना रखा है, I hope आपको ये चार्ट पसंद आएगा। इस चार्ट में सर आप लोग जो है लगभग लगभग सारी चीजें कवर कर सकते हैं। तो 139, 1, 11, 5, 6, 7 ये सारे सेक्शन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। कैजुअल वैकेंसी, सीए का है मोटा पेट, कैजुअल वैकेंसी 139(8, मेरे साथ एक बार रिपीट कर दीजिए, सीए का है मोटा पेट, कैजुअल वैकेंसी 139(8। हाँ जी, याद रहेगा सेक्शन, मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए, त्रिवेदी है, आएगा आएगा आएगा। तो भाई साहब कैजुअल वैकेंसी के लिए कोई चार्ट बनाया मैंने? नहीं। कैजुअल वैकेंसी बहुत सिंपल, अगर सर जी वो कंपनी है जो 139(5 में मेंशन है, हाँ जी जो 139(5 में मेंशन है, तो उस केस में सर कौन अपॉइंट करेगा? सीएजी। और अगर सीएजी नहीं कर पाते हैं, फिल्ड बाय द सीएजी, अगर सर सीएजी नहीं कर पाते हैं तो बीओडी करेंगे विद इन नेक्स्ट 30 डेज। पहले सीएजी को 30 दिन दिए गए, सीएजी नहीं कर पाए तो board within next 30 days. अगर सर अदर देन 139(5 कंपनीज है, हाँ जी अगर अदर देन 139(5 कंपनीज है तो कौन करेगा? बीओडी विद इन 30 डेज। लेकिन अगर रेजिग्नेशन की वजह से कैजुअल वैकेंसी हुई है, one more requirement and which is very important, अगर कैजुअल वैकेंसी रेजिग्नेशन की वजह से हुई है तो साहब उस केस में जो है विद इन 3 आपको पहले तो बीओडी करेंगे विद इन 30 डेज और साथ साथ में it should be approved by the company at a general meeting convened within 3 months of the recommendation of the board.
Very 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 important, this part is very important. Casual vacancy 139 subsection 8, casual vacancy defined नहीं है। कैजुअल वैकेंसी का मतलब साहब ऑडिटर बिना अपना टर्म कंप्लीट किए बिना अगर ऑडिट छोड़ रहा है, बिकॉज ऑफ डेथ छोड़ रहा है या वो रिजाइन कर रहा है, तो सर इस केस में कैजुअल वैकेंसी अगर 139.5 वाली कंपनी है, सीएजी 30 डेज, सीएजी नहीं कर पाए तो साहब आपके board of director next 30 days. अच्छा, अदर देन 139.5 कंपनी सबसे पहले बीओडी, बीओडी कितने डेज के अंदर कर देंगे? 30 डेज। बीओडी को ही करना है। और अगर रेजिग्नेशन का केस था, गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। अगर साहब रेजिग्नेशन का केस था तो रेजिग्नेशन के केस में बहुत सिंपल है, क्या करेंगे? रेजिग्नेशन के केस में हम लोग क्या करेंगे? बोर्ड अपॉइंट करेगा 30 डेज में और मेंबर से अप्रूवल लेगा within 3 months of the recommendation of the board. लीजिए साहब, आइए 139 2 3 4 पढ़ेंगे। रोटेशन की बात करते हैं साहब, जरा देखिएगा। रोटेशन के लिए सर मैंने सारी बातें जो यहाँ पे लिखी हुई हैं, देखिए रोटेशन हर कंपनी पे एप्लीकेबल नहीं है, लिस्टेड और प्रिस्क्राइब कंपनी पे ही एप्लीकेबल है। एक लिस्टेड और प्रिस्क्राइब कंपनी एक इंडिविजुअल को ऑडिटर अपॉइंट नहीं कर सकती for more than one term of 5 consecutive year. एक ऑडिट फर्म को ऑडिटर अपॉइंट नहीं कर सकती for more than 2 term of 5 consecutive year. That's it. हाँ जी, इतना सा है रोटेशन। और अगर सर इंडिविजुअल और फर्म, मेरे साथ इंडिविजुअल और फर्म अपना टेन्योर कंप्लीट कर चुकी है as mention above, 1 term of 5 consecutive year और 5 टर्म और 2 term of 5 consecutive year, then that individual और the audit firm can not be appointed again as the auditor for 5 years from the completion of such term. यानी अगर आपका एक बार ये वाला टर्म कंप्लीट हो गया है तो आप दोबारा उस कंपनी के ऑडिटर नहीं बन सकते हैं, uh, for 5 years from the completion of such term. Okay, बोलिए, ग्रेट। अच्छा जी, आगे चलते हैं। तो सिर्फ और सिर्फ ये ऑडिटर पे या ऑडिट फर्म पे एप्लीकेबल नहीं है, ये जो कूलिंग पीरियड है, ये 5 साल का कूलिंग पीरियड हो सकता है जो सर आपके पार्टनर है। For example A B C and associates was the firm, उसके 10 साल का टर्म कंप्लीट हो गया। अब क्या ए अलग से उस कंपनी का ऑडिट ले सकता है? नो, उसके ऊपर भी 5 साल का ब्रेक एप्लीकेबल है। Firm having common partner A B C and associates was auditing the uh, was auditing a public company, a listed company, तो साहब एबीसी आपका 10 साल कंप्लीट हो गया, एबीसी जो है वो ऑडिट नहीं कर सकती। एक फर्म है X Y A, X Y A, A is the common partner, X Y A भी अब 5 साल तक जो है वो ऑडिट नहीं कर सकती। 1, दो चीजें हमने कर ली। Incoming auditor associated with outgoing auditor, अगर सेम नेटवर्क में है, इसको आप एक साथ पढ़िए, अगर सेम नेटवर्क में है, फॉर एग्जाम्पल एक फर्म है X Y Z, X Y Z A, अब एक्स वाई जेड ए की एक नेटवर्क फर्म है, यानी कि दोनों सेम ब्रांड में काम करती हैं और उस फर्म का नाम है P Q R Y, right. तो अब ये पी क्यू आर वाई भी 5 साल तक सर ऑडिटर जो है वो नहीं बन सकती है। फिर इसमें गाइस एक कैच है, firm having common partner as on the date of appointment, थोड़ा डिस्कशन कर लेता हूँ। Firm having common partner as on the date of appointment, तो इसका मतलब क्या है, देखिएगा मजा आएगा इस डिस्कशन के अंदर, आप लोग भी इंजॉय करेंगे।
ये X Y Z and associates है, ये एक लिस्टेड कंपनी का ऑडिट कर रही थी, two term of five consecutive year complete हो चुका है। ये एक फर्म है ए बी, और डेट ऑफ अपॉइंटमेंट पे अब नेक्स्ट फर्म जो है ए बी को अपॉइंट किया गया auditor. As on date of appointment कोई भी कॉमन पार्टनर नहीं था, लेकिन डेट ऑफ अपॉइंटमेंट के टेन डेज बाद, दस दिन बाद एक्स को जो है वो ऑडिटर एक्स जो है वो ए बी के अंदर पार्टनर बन जाता है। अब बताइए क्या होगा, प्लीज इस केस को समझिए, क्या कमाल की चीज है साहब ये। एक्स वाई जेड एक फर्म थी, वो ऑडिटर थी एक लिस्टेड कंपनी की, उसका two term of five consecutive year complete हो चुका है। कंपनी ने ए बी एन एसोसिएट्स को अपना नया ऑडिटर अपॉइंट करा है और ए बी एन एसोसिएट्स को ऑडिटर अपॉइंट करने के बाद एक्स ने जो है वो ज्वाइन कर लिया है। लॉ बोलता है कि as on date of appointment, come on, as on date of appointment जो है, प्लीज सुनिएगा, as on date of appointment कोई भी कॉमन पार्टनर नहीं होना चाहिए, और डेट ऑफ अपॉइंटमेंट में तो कोई कॉमन पार्टनर नहीं था। प्लीज सुनिए, डेट ऑफ अपॉइंटमेंट में तो कोई कॉमन पार्टनर नहीं था। कम ऑन guys, बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में जल्दी से, पढ़ रहा हूं मैं। ये बात आपको समझ आ रही है कि date of, date of appointment पे बोला गया, लॉ आप अगर पढ़ें तो साफ-साफ लिखा गया है, uh, firm having common partner as on the date of appointment, and I am saying date of appointment पे तो सर कोई कॉमन पार्टनर नहीं था। Now what can A B be appointed as auditor? Answer is a big no. अब आईसीएआई इसका आंसर कैसे लिखता है? आईसीएआई कहता है sir alternative view is possible. As per the literal interpretation of law, sir date of appointment पे X was not the partner and therefore AB की अपॉइंटमेंट जो है वैलिड है। But as per the reason, as per the, आपको अगर, uh, गोल्डन रूल पता है, मिसचीफ रूल पता है, as per the mischief rule, as per the mischief rule of interpretation मैं बोलूंगा साहब कि भाई यहाँ पे लॉ मेकर की इंटेंशन ये थी कि भाई अगर कॉमन पार्टनर हो तो वो अपॉइंट ना हो पाए। तो अब कॉमन पार्ट ऐसे तो सर हम कितना ज्यादा चाल कर सकते हैं, कितना ज्यादा सर हम लोग गेम कर सकते हैं। इसलिए सेकंड व्यू ये बनता है कि सर ए बी की अपॉइंटमेंट जो है सर अब वो डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे और कैजुअल वैकेंसी हो जाएगी अगर एक्स वहां पे पार्टनर बन जाता है या एक्स वाई जेड में से कोई भी पार्टनर बन जाता है। ये डिस्कशन आपको समझ में आया कि नहीं आया? दो व्यूज हैं सर इसके अंदर। पहला है लिटरल इंटरप्रिटेशन, लिटरल इंटरप्रिटेशन के हिसाब से एबी की अपॉइंटमेंट बिल्कुल ठीक है, चलते रहो। दूसरा है सर जी आपके लॉ की इंटरप्रिटेशन, आपके लॉ की मेन पॉइंट, आपका लॉ किस चीज को जो है वो रोकना चाहता था, अब वो चीज रुक नहीं रही सर इस डेट ऑफ अपॉइंटमेंट की वजह से, तो सर हम लोग इसकी इंटरप्रिटेशन कैसे करने वाले हैं, हम लोग मिसचीफ रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन लगाएंगे। लीजिए साहब, इसके बाद सर आगे चलते हैं और देखने की कोशिश करते हैं। सेम नेटवर्क वाला मैंने कवर कर दिया। And yes, firm joined by partner who certified the financial statement. बिल्कुल ठीक है सर, ये भी हमारा बेसिकली इसी में कवर हो जाता है कि भाई अगर जिस, जिस जो एंगेजमेंट पार्टनर था, अगर ऐसे 220 की भाषा में बोलूं मैं, तो जो एंगेजमेंट पार्टनर था अगर वो दूसरी फर्म को ज्वाइन कर लेता तो वो फर्म भी सर 5 साल तक जो है वो अपॉइंट नहीं की जा सकती है, बल्कि ये पॉइंट भी यहीं पे जो है अपने आप कवर हो रहा था। Now the most important point, please जरा ध्यान सुनिएगा। Now the most important point, Any break in one term of five consecutive year or two term of five consecutive year will be considered as break only if it is of five years or more. इसका मतलब क्या है, आप चार साल ऑडिटर रहे, आप उसके बाद एक साल ऑडिटर नहीं रहे, तो क्या आप दोबारा चार साल के लिए ऑडिटर अपॉइंट किए जा सकते हो? नहीं सर, आप चार साल ऑडिटर रहे, आप एक साल ऑडिटर नहीं रहे, तो अब आप मैक्सिमम एक साल के लिए ऑडिटर अपॉइंट की जा सकते हो, फिर आपको पाँच साल के ब्रेक पे जाना पड़ेगा, पक्की बात है। यानी the break must be of at least five years, only then it will be considered as a as a break, otherwise आपका consecutive period will keep on running. इसका मतलब आप ऐसे भी समझने की कोशिश कीजिए, ये देखिए ये चल रहा है सर 2000 मान लेते हैं 20, 2020 में एक्स को ऑडिटर रखा गया, 2021 में एक्स को ऑडिटर रखा गया, 22 में वाई को रख दिया, 23 में जेड को रख दिया, और फिर 2024 में जो है वो एक्स को वापस लिया है। अब मुझे बताओ एक्स ऑडिटर अपॉइंट हो सकता है? हाँ। क्या उसके कॉन्सिक्यूटिव पीरियड अभी भी चल रहा है? हाँ। कितने साल हुए हैं? तीन साल। फिर 2025 में एक्स को फिर रखा है, 2026 में एक्स को फिर रखा है, 2027 में क्या एक्स अपॉइंट हो सकता है? आंसर इज नो, नहीं हो सकता वो अपॉइंट। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि सर उसका कॉन्सिक्यूटिव पीरियड जो है वो अभी भी चल रहा था और उसके sir consecutive five years complete हो गए हैं। हाँ, अगर ऐसा हो जाता कि 20 में एक्स को रखा, 21 में एक्स को रखा, फिर वाई को रखते गए, पाँच साल तक फिर वाई को रखा, पाँच साल तक फिर वाई को रखा, क्या छठे साल एक्स को अपॉइंट किया जा सकता है? यस। अब एक्स सर फिर से पाँच साल के लिए जो है अपॉइंट हो सकता है। क्यों भाई? क्योंकि पाँच साल का ब्रेक हो गया। सो आपका कॉन्सिक्यूटिव ईयर तब तक नहीं टूट सकता जब तक सर पाँच साल का ब्रेक ना हो जाए, मिनिमम पाँच साल का ब्रेक जो है वो ना आ जाए। इज दैट क्लियर? बोलिए बोलिए बोलिए। बहुत ही बढ़िया। चलिए साहब, तो ये भी हमने 139.2 के भी सर जो मेन पॉइंट्स थे वो सारे पढ़ डाले हैं, बाकी आप लोग यहाँ से पढ़ सकते हैं। 139.3 पे मैं एक बार जरूर चर्चा करना चाहूँगा। अच्छा, 139.2 पे एक प्रोवाइडेड ऑल्सो दैट है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये बेसिकली आपको सेफगार्ड प्रोवाइड करता है। किस बात से सेफगार्ड प्रोवाइड करता है? ये कहता है साहब देखो 139.2 किसी भी तरीके से 140 से लड़ाई नहीं करता। 140 deals with removal and resignation. So company चाहे तो 140 का प्रोसीजर करके जरूर रिमूव कर सकती है ऑडिटर को उसके टर्म से पहले, ऑडिटर चाहे तो 140 का प्रोसीजर फॉलो करके अपना रेजिग्नेशन भी जो है वो दे सकता है। आई होप ये बात क्लियर है। ठीक है जी, एक बात। दूसरी बात, अच्छा अब आते हैं 139.3 पे, ये तो बहुत ही लल्लू पंजू सेक्शन है। 139.3 कंपनी को पावर दे रहा है कि कंपनी में जो मेंबर्स हैं वो सर एक रेजोल्यूशन पास करके ये डिसाइड कर सकते हैं कि ऑडिटिंग पार्टनर और उसकी टीम रोटेट होगी at such interval as may be prescribed. Internal rotation बोलता हूं मैं इसको। आपने एक बड़ी फर्म को एज अ ऑडिटर जो है अपॉइंट कर दिया, उस बड़ी फर्म में जो है भाई वो पार्टनर थे, कितने पार्टनर थे? 20 पार्टनर थे। आपका पहले तीन साल पार्टनर एक्स आएगा, उसके अगले दो साल पार्टनर वाई आएगा, उसके अगले दो साल पार्टनर जेड आएगा। ये सर फर्म के मेंबर्स जो है रिजॉल्व कर सकते हैं, इसे बोलते हैं इंटरनल रोटेशन। बिल्कुल सही है साहब, बिल्कुल सही है। राजन चौधरी साहब आपके हाथ में क्या हो गया है बताएँगे मुझे? चौधरी साहब आपके हाथ में क्या हो गया?
प्लीज जरा सुनिए। हाँ जी, फिर से, तो फिर से एक बार बात करते हैं साहब। 139(3 बोलता है कि साहब देखो, मेंबर्स चाहें तो सर एक रेजोल्यूशन पास कर सकते हैं कि ऑडिट का पार्टनर और उसकी टीम रोटेट होंगे at such interval as may be resolved by the members, और साथ साथ में joint audit, audit shall be conducted by more than one auditor. 299 का ऐसे लगेगा और कंपनीज एक्ट का 139(3। तो मेंबर्स सर ये भी रिजॉल्व कर सकते हैं कि भाई ऐसा है, ऐसा है कि ऑडिट जो है एक से ज्यादा ऑडिटर हम करवा सकते हैं। 139(4 सर सब सब सेक्शन के नाम पे कलंक है, बल्कि मैं अगर लॉ मेकर होता तो मैं इसे 139(2 के साथ ही डाल के एक लाइन में कवर कर देता। 139(4 ये बोलता है कि 139(2 में रोटेशन कैसे लगेगी ये बताएँगे in the manner as may be prescribed. Okay, अब सर इसके बारे में हमें सिर्फ कुछ बातें पढ़नी है और वो बातें क्या है, हमें सर ये जानना है कि कंपनी कौन सी होती है 139(2 की। Listed company, prescribe company, prescribe में unlisted public company, private company, all company, unlisted public company, private company, all company. अच्छा जी, इसके बाद अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी के लिए क्या रूल है? Paid up share capital 10 crore और मोर। प्राइवेट कंपनी के लिए क्या रूल है? Paid up share capital 50 crore और मोर। और सर अगर इन दोनों में फॉल नहीं कर रहे तो ये कंडीशन सबके लिए एप्लीकेबल है। पेड अप शेयर कैपिटल चाहे आपकी थ्रेशोल्ड लिमिट से कम हो, लेकिन अगर आपकी public borrowing from financial institution, bank और पब्लिक डिपॉजिट 50 करोड़ और मोर है तो सर जी आपके लिए जो है ये, ये वाला रोटेशन वाला सेक्शन जो है वो एप्लीकेबल हो जाएगा, राइट। सो सबसे पहले तो लिस्टेड कंपनी तो है ही, फिर अदर कंपनी में unlisted public company, private company, all company. Unlisted public company PUSC कितना? 10 करोड़ और मोर। उसके बाद आपका प्राइवेट कंपनी के लिए पीयूएससी कितना? 50 करोड़ और मोर। फिर आपकी बोरिंग्स चेक करेंगे वो कितनी? 100 करोड़, सॉरी 50 करोड़ और मोर। ओके, आइए साहब। देन हमारे पास manner of rotation, sir manner of rotation आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, जैसा हमने रूल नंबर 3 में पढ़ा था, ऑडिट कमेटी है तो ऑडिट कमेटी, ऑडिट कमेटी नहीं है तो बोर्ड, वही सारी चीजें यहाँ पे एप्लीकेबल हो जाती है, राइट। ये सारी चीजें आपको मैंने पढ़ा दी है, don't worry और joint auditor, partner in charge, break break, सारे कवर हम लोग कर चुके हैं पॉइंट्स। ना 139(9 और 139(10। 139(9 क्या बोलता है? रीअपॉइंटमेंट ऑफ रिटायरिंग ऑडिटर। जो भी ऑडिटर रिटायर हो रहा है उसी को रीअपॉइंट किया जा सकता है, बस वो तीन ना ना बोले। पहली ना, वो डिस्क्वालिफाइड ना हो। नंबर 2, वो अपनी एक्सप्रेस विलिंगनेस ना दे दे, एक्सप्रेस अनविलिंगनेस बल्कि बोलना चाहिए, एक्सप्रेस अनविलिंगनेस ना दे दे टू बी रीअपॉइंटेड। और साथ साथ में स्पेशल रेजोल्यूशन पास ना हो जाए मीटिंग पे कि हम इसकी जगह किसी और को रख रहे हैं या इसको नहीं रख रहे हैं। तीन बातें नहीं होनी चाहिए, ना वो डिस्क्वालिफाइड हो, ना वो अपनी अनविलिंगनेस दे, और ना उसके अगेंस्ट एसआर पास हो जाए। अगर ये तीनों चीजें नहीं हुई तो रिटायरिंग ऑडिटर को हम लोग रीअपॉइंट कर सकते हैं। अब यहाँ पे बच्चों का क्वेश्चन उठता है कि सर रिटायरिंग ऑडिटर को रीअपॉइंट कर सकते हैं तो रोटेशन का क्या फायदा हुआ? बेटा रोटेशन एक स्पेसिफिक चीज है, वो स्पेसिफिक कंपनीज में एप्लीकेबल है और जनरल वर्सेस स्पेसिफिक का खेल है।
जब सर स्पेसिफिकली एक कंपनी के ऊपर 139.2 लग रहा है तो 139.9 उस पर एटलीस्ट टर्म खत्म होने के बाद नहीं लगेगा। तो अगर एक ऑडिटर का टर्म जो है वो खत्म हो गया एज पर 139.2 तो भाई आप उसको 139.9 से रीअपॉइंट नहीं कर सकते। As simple as that. One. अब आते हैं 139.2 पे, 139.10 पे, नो ऑडिटर अपॉइंटेड और रीअपॉइंटेड। अगर सर कोई ऑडिटर एजीएम पे अपॉइंट होना था और वो नहीं हुआ तो एग्जिस्टिंग ऑडिटर क्या होगा? एग्जिस्टिंग ऑडिटर सर कंटिन्यू करता रहेगा। ये सेम बात 139.2 पे एप्लीकेबल मेरे हिसाब से नहीं होती है, क्योंकि 139.2 अगेन एक स्पेसिफिक है, एक स्पेसिफिक सेक्शन है जो कि सर बड़ी स्ट्रिक्टली फॉलो करना चाहिए। तो अगर सर किसी ऑडिटर का टर्म खत्म हो गया एज पर 139.2, वो कंटिन्यू नहीं करेगा। अगर सर आपकी अब एजीएम हुई है तो भाई आपको नया ऑडिटर जो अपॉइंट करना पड़ेगा, अदरवाइज हम मानेंगे कि आपने कंपनीज एक्ट के प्रोविजन को कंट्रावीन किया है और कंपनीज के ऊपर सर जो है इसके लिए पेनल्टी लग जाएगी। इसी के साथ मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हमारा सेक्शन 139 जो है वो पूरा का पूरा रिवाइज हो चुका है। 37 मिनट लगे हैं सर पूरा सेक्शन अच्छे से रिवाइज कराने में। अब सर एक बार इसको सुपर रिवीजन मोड में ले चलते हैं और जो हमने पहला चार्ट बना रखा था उससे सब कुछ कवर करते हैं। देखता हूं कि मैं सब कुछ बोल पाता हूं कि नहीं। तो 139 सबसेक्शन 1, हर कंपनी को एजीएम पे किसी इंडिविजुअल को या फर्म को एज अ ऑडिटर अपॉइंट कर लेना है जिसका टेन्योर रहेगा from the conclusion of first AGM till the conclusion of sixth AGM. Okay, हमें ऑडिटर को अपॉइंट करते समय उसे रिटन कॉन्सेंट लेनी है, सर्टिफिकेट लेना है। सर्टिफिकेट में होगा कि जो अपॉइंटमेंट है as per the condition as well prescribed है, राइट। फिर एक प्रोविजो और आता है कि भाई सर्टिफिकेट में आपकी 141 की भी हमें रिक्वायरमेंट सेटिस्फाइड चाहिए, यानी क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट सेटिस्फाइड चाहिए। फिर एक प्रोविजो ये आता है कि कंपनी ने ऑडिटर को, ऑडिटर को जो है वो इन्फॉर्म करना है उसके अपॉइंटमेंट का और रजिस्ट्रार को भी नोटिस देना है within 15 days from the meeting in which the appointment took place. फिर सर हम लोग चलते हैं इसकी अपॉइंटमेंट रूल नंबर 4 में कि सर्टिफिकेट में क्या-क्या कंडीशन होनी चाहिए। क्वालिफाइड हूं, डिस्क्वालिफाइड नहीं हूं, क्वालिफाइड हूं, एलिजिबल हूं, डिस्क्वालिफाइड नहीं हूं, as per the act, as per the C act and the rules and regulation made there under. जो प्रपोज्ड अपॉइंटमेंट है वो as per the terms of the act है, जो प्रपोज्ड अपॉइंटमेंट है वो विद इन द लिमिट है, और जो भी लिस्ट ऑफ प्रोसीडिंग्स दी है वो ट्रू एंड करेक्ट है against the auditor, the audit firm और any partner of the audit firm. अच्छा जी, देन रूल 3 फॉलो करते हैं अपॉइंटमेंट के लिए। रूल 3 गाइस जब हम लोग फॉलो करते हैं अपॉइंटमेंट के लिए, सुनते जाइएगा जरा। रूल 3 जब हम लोग फॉलो करते हैं गाइस अपॉइंटमेंट के लिए, तो उसमें हम लोग क्या करते हैं, हम देखते हैं ऑडिट कमेटी है या ऑडिट कमेटी नहीं है। अगर ऑडिट कमेटी है तो सर लड़के की क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस देखेंगे, क्या वो मैच करती है size and requirement of company के साथ। अगर सर ऑडिट कमेटी नहीं है तो सर बोर्ड देखेगा ये चीज, अगर ऑडिट कमेटी तो ऑडिट कमेटी देखेगी। ये देखने के बाद हम लोग सर उसके अगेंस्ट कोई ऑर्डर आया हुआ है या पेंडिंग प्रोसीडिंग है तो हम उसको भी कंसिडर करेंगे। Will give regard to, we will consider the order और any pending proceeding against the auditor और the audit firm which is, मैं बोलूंगा कि सर चाहे आईसीएआई में हो, चाहे किसी अपीलेट अथॉरिटी में हो या फिर किसी कोर्ट में हो।
अच्छा जी, ये सब करने के बाद अगर और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो हम वो भी मंगा लेंगे। Then name recommendation, audit committee board को बताएगी, बोर्ड मेंबर को बताएगा। बोर्ड को पसंद नहीं आया तो वो ऑडिट कमेटी को वापस भेजेगा। ऑडिट कमेटी सर उसी लड़के का नाम अगर आगे भेजना चाहती है तो वो रीजंस का आंसर करके बोर्ड को देगी। बोर्ड को अभी पसंद नहीं आया तो बोर्ड सर अपना नाम आगे दे देगा। बोर्ड को पसंद आ गया तो जो ऑडिट कमेटी ने नाम दिया था वो आगे दे देगा। एक बात, अच्छा जी, अगर सर ऑडिट कमेटी नहीं है तो ये सारे चक्कर में पड़ना ही नहीं है। चलो जी घर चलते हैं। Then guys बात करते हैं हम लोग 139 सबसेक्शन 5 की, जो हमारे सीएजी वाले कंपनीज हैं, यानी गवर्नमेंट कंपनी या ऐसी कंपनी जो ओन्ड है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली या कंट्रोल्ड है डायरेक्टली और indirectly by CG, SG, CG plus SG और एसजीज, राइट। उस केस में सर अगर फर्स्ट, अगर सबसिक्वेंट ऑडिटर की बात करूं तो सीएजी अपॉइंट करता है within 180 days from the start of the financial year, okay. और सीएजी को सर सिर्फ ये पावर दी गई है कि भाई सीएजी ने अपॉइंट करना है। 139.6 पे चलते हैं सर, 139.6 पे आता है first auditor of the company other than the government company. तो first auditor sir BOD appoint करेंगे विद इन 30 डेज। बीओडी फेल हो जाते हैं अगर, हाँ जी, अगर फर्स्ट ऑडिटर के केस में बीओडी अगर फेल हो जाता है तो क्या होता है मुझे बताइए जल्दी से चैट बॉक्स में लिख के। अगर सर फर्स्ट ऑडिटर के केस में बीओडी फेल हो जाता है तो भाई साहब मेंबर्स को इन्फॉर्म करेंगे और मेंबर्स जो हैं वो अपॉइंट करेंगे within 90 days at an EGM, right, within 90 days at an EGM. अच्छा जी, ऐसे ही sir 139.7 first auditor of government company CAG appoint करेंगे within 30 days, within 60 days. CAG नहीं कर पाए तो बीओडी नेक्स्ट 30 डेज, और अगर सर बीओडी नहीं कर पाए तो members within 60 days at an EGM. 139.8 CA का है मोटा पेट, कैजुअल वैकेंसी 139.8। तो कैजुअल वैकेंसी के केस में अगर सर मैं बात करता हूं गवर्नमेंट कंपनी की तो सीएजी अपॉइंट करते हैं विद इन कितने डेज, विद इन 30 डेज, और सीएजी नहीं कर पाते तो बोर्ड करता है within 30 days. Other than government company के केस में बीओडी करेगा विद इन 30 डेज। अगर रेजिग्नेशन का केस है तो सर अप्रूवल लेनी पड़ेगी from the members at an general meeting convene within 3 months. हाँ जी, convene within 3 months, right. तो जब से अपॉइंट हुआ था उसके विद इन 3 मंथ्स जो है, 3 months of from the recommendation of the board आपको उसके अपॉइंटमेंट करवानी पड़ेगी। This was 139.8। Rotation की बात करता हूं guys, तो रोटेशन सिंपली एक बात बोलता है कि कोई भी कंपनी, कोई भी listed company, prescribe company individual को ऑडिटर अपॉइंट नहीं कर सकती for a term exceeding 1 term of 5 years and, uh, in case of audit firm 2 term of 5 consecutive years, right. और अगर सर उनके टर्म कंप्लीट हो गए हैं तो चाहे इंडिविजुअल है चाहे फर्म है, दोनों के लिए जो कूलिंग पीरियड है वो कॉमन रखा गया है, that is 5 years. That is कितना, 5 इयर्स। एक बात, इसके बाद एक बात याद रखिएगा साहब कि भाई ये जो ब्रेक होगा, हम लोग कॉन्सेक्यूटिव ईयर्स में ब्रेक तभी कंसिडर करेंगे जब सर वो ब्रेक 5 साल से ज्यादा का होगा, अप टू जब वो 5 साल या उससे ज्यादा का होगा, यानी कि if the break is of less than 5 years then it will not be considered as a break and consecutive years will keep going on. अच्छा जी, इसमें सर और कौन-कौन ऑडिटर अपॉइंट नहीं हो सकता? उसी फर्म का कोई पार्टनर ऑडिटर अपॉइंट नहीं हो सकता 5 साल तक। किसी फर्म के अंदर अगर इसी फर्म का पार्टनर यानी कॉमन पार्टनर वाली फर्म जो है वो अपॉइंट नहीं हो सकती। Firm within the same network जो है वो अपॉइंट नहीं हो सकती है, राइट। अच्छा जी, 139.3, 139.3 बोलता है कि सर मेंबर्स जो है रिजॉल्व कर सकते हैं कि भाई ऑडिटर जो हमारा ऑडिटर है उसका पार्टनर और उसकी टीम रोटेट होंगे at such intervals as may be resolved, और साथ साथ में मेंबर रिजॉल्व करके एक से ज़्यादा ऑडिटर भी जो है वो अपॉइंट कर सकते हैं। अच्छा जी 139.4 139.4 बोलता है कि 139.2 में रोटेशन कैसे होगी? In the manner as may be prescribed फिर रोटेशन वाली कंपनी कौन सी है? रूल नंबर फाइव लिस्टेड कंपनी और उसके बाद प्रिस्क्राइब कंपनी प्रिस्क्राइब कंपनी में unlisted public company paid up share capital कितना था? 10 करोड़ और more private company paid up share capital कितना था? 50 करोड़ और मोर ऑल कंपनी जिनका sir share capital threshold limit से कम है, लेकिन जिनकी पब्लिक बोरिंग जो है सर टोटल मिला के कितनी जा रही है? 50 करोड़ और मोर उनके लिए भी सर एप्लीकेबल हो जाएगा क्या? रोटेशन आई होप मैंने सही बोला। बिल्कुल सही बोला साहब। अच्छा जी, इसके बाद गाइज़ आगे चलते हैं। देन मैनर ऑफ़ रोटेशन हमने पढ़ लिया था, सारी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं। वन थर्टी नाइन नाइन हम रिटायरिंग ऑडिटर को जो है रीअपॉइंट कर सकते हैं, बिल्कुल रीअपॉइंट कर सकते हैं प्रोवाइडेड दैट वो ना बोले, क्या ना बोले, वो सबसे पहले डिस्क्वालीफाई ना हो, वो अपनी unwillingness unwillingness to be appointed express ना करे और एसआर पास ना हो उसकी जगह किसी और को अपॉइंट करने के लिए या उसको ना अपॉइंट करने के लिए। 139.10 अगर सर एजीएम हुई, मेरे साथ ध्यान से सुनिएगा, अगर एजीएम हुई और ऑडिटर अपॉइंट या रीअपॉइंट नहीं हुआ है तो साहब ऑडिटर जो है वो कंटिन्यू करता रहेगा as the auditor of the company. लीजिए साहब, ये हमने दूसरी बार जो है रिवाइज करवा दिया आपको। तिरतालीस मिनट में सर 139 हमने रिवाइज कर लिया और आप मान के चलिए सर इसमें से एक क्वेश्चन जो है वो पक्का है। आई होप आपको मजा आया। Come on come on come on, जल्दी बताओ एवरीवन। ग्रेट, चलिए अब आप लोगों से मैं बात करना शुरू करता हूं। आप लोगों को मैं आ, बोलने का मौका दूंगा, आप लोग सर बोल सकते हैं हमारे साथ जल्दी से। आशना गुप्ता जी सबसे पहले कैंडिडेट है आशना गुप्ता जी। आशना जी बात करना चाहेंगे आप प्लीज?
Hello sir.
हाँ जी आशना, कहाँ से हैं आप, जल्दी बताइए।
Sir Jalandhar Punjab.
जालंधर से। आशना जी कुछ पूछना चाहती हैं?
नहीं बस सर ये पूछना था कि जो मई वाले ट्रांसफर हुए नवंबर में तो उनको भी नवंबर की अमेंडमेंट्स एप्लीकेबल होंगी?
हम्म बिल्कुल एप्लीकेबल होंगी जी, बिल्कुल एप्लीकेबल होंगी और कोई डरने की बात नहीं है। जो भी एप्लीकेबल जो भी चीजें होंगी मैं कवर कराऊंगा, ठीक है?
Thank you sir okay.
ठीक है, सेशन अच्छा लगा आज का, रिवीजन बढ़िया हो गई?
बहुत बढ़िया सर।
चलो जी, great, all the best.
Thank you.
Great. चलिए सर अब चलते हैं चिराग बंसल के पास और चिराग बंसल से बात करने की कोशिश करते हैं। चिराग, आई थिंक माधुरी अग्रवाल को मैंने अलाउ कर दिया है। माधुरी अग्रवाल प्लीज आप कुछ बोलना चाहते तो बोल दीजिए। Chirag Bansal is also there. Chirag आप भी कुछ बोलना चाहते तो प्लीज बताइए। माधुरी जी नमस्ते, कहाँ से हैं आप?
तो सिलीगुड़ी वेस्ट बंगाल।
वेस्ट बंगाल से। कैसा लगा माधुरी जी सेशन आपको?
हाँ आज का सेशन तो बहुत अच्छा था।
ग्रेट ग्रेट। इससे पहले कोई सेशन अटेंड किया है?
हाँ सर हम ऑलमोस्ट सारा करते हैं। जीएसटी का भी किया था और एसएम का भी किया।
ओके, बहुत ही बढ़िया। कुछ कुछ पूछना चाहते हैं?
और हाँ सर हम लोग को पूछना था कि अ, कारो कौन सा पढ़ना होगा इस बार एग्जाम
2016 2016 पढ़ना होगा, डोंट वरी एट ऑल, ठीक है?
sir thank you sir.
Okay okay. Chirag भाई आप भी कुछ बोलना चाहते हैं तो प्लीज बोल लीजिए। Chirag, Chirag Bansal, Chirag Bansal, hello hello hello.
चिराग भाई शांत बैठे हैं। चलिए चलते हैं हम और किसी अपने स्टूडेंट के पास और उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। मयंक मोदी मयंक मोदी आप कुछ बोलना चाहते हैं तो प्लीज़ बताइए। मयंक मोदी।
हेलो।
हाँ जी मयंक, कौन सी स्टेट से जल्दी बताइए।
सर मैं झारखंड से हूँ गिरिडीह से।
झारखंड से। मयंक कैसी चल रही है पढ़ाई लिखाई?
सर अच्छी चल रही है सर।
बहुत बढ़िया। कुछ पूछना चाहते हो भाई?
सर वो मुझे एक बार और रोटेशन वाला आप समझा दीजिए जिसमें कॉमन पार्टनर्स वगैरह है सर वो एक बार कंप्लीट समझा दीजिए।
तो रोटेशन में भाई बात ऐसी होती है, देखो जो भी कॉमन पार्टनर है, for example ABC and associates का 10 साल का टर्म कंप्लीट हो चुका था, फिर एक फर्म है एक्स वाई सी, तो सी कॉमन पार्टनर हो गया। अब एक्स वाई सी भी जो है वो डिस्क्वालीफाइड है, वो भी ऑडिटर जो है अपॉइंट नहीं हो सकती है।
यस सर।
लेकिन लॉ में लिखा था कि as on date of appointment common partner नहीं होना चाहिए। मेरा कहना है कि भाई as on date of appointment अगर नहीं है तो ये तो एक लूप होल बन जाएगा लॉ में, इसलिए कभी भी कॉमन पार्टनर जो है वो नहीं होना चाहिए। अगर हुआ तो वो फर्म अपॉइंट नहीं हो सकती, अगर हो गई तो फर्म डिस्क्वालीफाई हो जाएगी।
सर तो इसमें आपने जैसे लिखवाया मतलब बोला है कि सेकंड सेकंड अजम्पशन की मिसचीफ रूल लगाना है तो सर आंसर में क्या हम मिसचीफ रूल लिख सकते हैं?
आप मिसचीफ रूल मत लिख के आओ, आप सिंपली लिख के आओ कि भाई ये तो क्लियरली विजिबल है कि लॉ की इंटेंशन को जो है अगर हमने अकाउंट फॉर करना है तो फिर ये फर्म जो है डिस्क्वालीफाइड होगी मेरे हिसाब से तो।
ओके थैंक यू
ठीक है, ग्रेट। कैसा लगा मयंक बाकी रिवीजन आपको?
सर बहुत अच्छा सर मैंने एसएम का भी रिवीजन आपका अटेंड किया था सर बहुत अच्छा लेकिन सर जीएसटी छूट गया सर.
कोई बात नहीं, जीएसटी का मैंने पेमेंट का डाल दिया और आगे भी कुछ वीडियोस डाल दूंगा, ठीक है?
Okay thank you sir.
Okay ji, okay. यश गुप्ता आप भी कुछ बोलना चाहें तो बोल सकते हैं। यश गुप्ता जी प्लीज।
नमस्ते सर।
नमस्ते यश, कहाँ से हैं आप बताएं?
आंध्र प्रदेश।
आंध्र प्रदेश से। क्या बात है यश, कैसी लगी आज की क्लास?
बहुत बढ़िया सर।
कुछ पूछना चाहते हैं?
नहीं सर, सब बढ़िया।
चलो बहुत बहुत बढ़िया, खूब सारी ब्लेसिंग्स आपको, भगवान करे जल्दी से पढ़ के पास हो आप, ठीक है ना?
Yes sir, thank you.
Great. Vidya Nayak ji आपका माइक ऑन है, प्लीज कुछ बोलना चाहती हैं तो प्लीज बोलिए। Vidya ji, Vidya Nayak.
Yes sir.
हाँ जी विद्या, कैसी लगी आपको क्लासेस?
बहुत अच्छी थी sir. It was very nice and it was very comprehensive.
चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कुछ पूछना चाहती हैं आप?
No sir. Thank you sir.
चलो ठीक है जी, ठीक है, ठीक है। God bless you. Yukta Verma, Yukta Verma ji कुछ बोलना चाहती हैं तो प्लीज बोलिए। युक्ता जी।
Hello sir.
हाँ जी युक्ता, कहाँ से हैं आप बताइए?
सर मैं फरीदाबाद से हूँ।
अरे क्या बात है युक्ता, तुम फरीदाबाद से हो?
Yes sir.
बताओ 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 युक्ता, कैसी लगी क्लासेस तुम्हें?
Yes sir. सर बहुत अच्छी थी मतलब अ, पूरे लॉ में ना सिर्फ यही चैप्टर है जो मेरा बहुत वीक है।
अच्छा
तो अब बहुत अच्छे से अ, हो गया रिवाइज।
चलो गॉड ब्लेस यू, बहुत बढ़िया। कुछ पूछना चाहती हो?
नहीं सर कोई डाउट नहीं है।
चलो ठीक है, ठीक है Yukta, all the best, all the best.
Thank you sir.
Okay ji, okay. Satya, Satya, Satya भाई साहब कुछ बोलना चाहते हैं? सत्या, लड़के शर्माते मैंने देखा है बोलने में यार।
Hello sir.
अरे सत्या, तुम तो लड़की निकली।
हाँ जी सर।
सत्या कहाँ से हो तुम?
सर मैं दिल्ली से हूँ।
दिल्ली से हो। तुम्हारा नाम सत्या है सही में?
हाँ जी सर।
क्या बात है, वेरी गुड। सत्या कैसे लगी आज की क्लास?
सर एक्चुअली मैं लेट हो गई मैंने जस्ट अभी ज्वाइन किया एक्चुअली।
अच्छा चलो कोई बात नहीं, कुछ ना कुछ
आपसे बात करने का मौका मिल गया इससे।
हाँ ये बात है कि बात करने का मौका मिल गया, बिल्कुल। चलो बहुत बढ़िया, आ जाया करो टाइम पे, क्लासेस अटेंड किया करो अच्छे से, ठीक है?
जी जी। हाँ जी सर जी जी बाकी तो करती हूँ आज लेट हो गया।
ठीक है Satya, all the best.
Ji sir ji sir thank you sir.
Okay ji. Umang Sharma, Umang Sharma ji, I hope Umang is अभी आए तो लड़के की आ रही।
Ram Ram sir.
हाँ जी उमंग, कहाँ से हैं आप?
Ram Ram sir.
कहाँ से?
दिल्ली से सर।
दिल्ली से। क्या बात है, क्या बात है। कुछ पूछना चाहते हैं?
सर कुछ अमेंडमेंट वगैरह है क्या?
अमेंडमेंट वगैरह जो भी होंगी भाई यूट्यूब पे मिल जाएँगी। अभी आईसीएआई जो है एक डॉक्यूमेंट निकालेगा, मुझे लगता है आरटीपी में निकालेगा, और वो जो भी अमेंडमेंट्स होंगी वो आपको करा दी जाएँगी। डोंट वरी एट ऑल, ठीक है?
ओके सर और आप कैसे हो सर?
बस यार बहुत बढ़िया, तुम्हें बताओ कैसी लगी क्लास?
बढ़िया लगी। और अब आज तो बात हो गई ना आपकी मिस से।
चलो हाँ बात हो गई, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बहुत ही बढ़िया।
सब
ठीक है उमंग, ठीक है भाई, bless you, all the okay जी।
चलो thank you sir.
लीजिए सर, ये थे हमारे कुछ स्टूडेंट्स जो हमारे लाइव सेशन अटेंड करते हैं। उम्मीद करते हैं सर आप लोग भी इंजॉय करेंगे हमारे साथ। Thank you very much, stay connected, stay at जय हिंद। और हाँ, सीखते रहें, क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। Bye bye and take care. Bye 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 bye.